Hello students, good morning. Today's our lesson chapter 4 sorting material into group. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि चैप्टर 4 यानी कि है क्या इस लेसन के अंदर और हमारे को क्या डिस्कस करना है, क्या सीखने को मिलेगा इस लेसन से, यानी कि हम रीड क्यों कर रहे हैं इस चैप्टर को। सॉर्टिंग मटेरियल इनटू ग्रुप्स यानी कि चीज़ों को ग्रुप के अंदर बांटना, समूह बनाना उनके, उनकी प्रॉपर्टी के आधार पे। इस लेसन का पर्पज़ ये है कि हम एक ब्रॉड लेवल पे चीज़ों को डिवाइड करते हैं, जो प्रीवियस क्लासेज में लिविंग नॉन लिविंग कि सजीव और निर्जीव के आधार पे बांट दिया उन चीज़ों को, फिर उनके अंदर फिर से कैटेगरी बनाना उनकी, जिस प्रकार से हमने सजीव को ले लिया उसके अंदर फिर से कैटेगरी बनाना कि उनमें से मैनुअल्स यानी कि स्तनधारी कौन से हैं, अंडे देने वाले कौन से हैं, उड़ने वाले कौन से हैं, नए उड़ने वाले पक्षी कौन से, इस प्रकार से और डिवाइडेशन करना उन चीज़ों के अंदर। वो चीज़ें हमारे को समझनी है इस लेसन में कि हम किस प्रकार से और डिवाइडेशन कर सकते हैं चीज़ों का, किस आधार पे। जैसे ये प्लास्टिक से बनी हुई चीज़ें हैं, कौन सी प्लास्टिक से नहीं बनी हुई चीज़ें हैं, कौन सी चीज़ें गोल होती हैं, कौन सी गोल नहीं होती, यानी कि इन चीज़ों का आधार बना के कोई लकड़ी से बनी हुई है, कोई धातु से बनी हुई है, ये चीज़ों को लेके बेस बना के हमारे को चीज़ों को क्या करना है, ग्रुप बनाना है उनके। तो 4.1 यानी कि first topic object around us, यानी कि जो वस्तुएँ हमारे चारों तरफ है, जो हम डे टू डे लाइफ के अंदर अपने चारों तरफ देखते हैं उनके बारे में। We have seen that our food and cloth have so much variety in them. We have seen that हम क्या देखते हैं, फूड एंड क्लोथ्स यानी कि जो भोजन है और जो कपड़े हैं उनके अंदर बहुत प्रकार की वैरायटी है, अलग-अलग प्रकार की। Not just food and cloth, केवल भोजन और कपड़े ही नहीं, there is a such a vast variety of object everywhere, यानी कि हर जगह पर कोई वस्तु होती है उनके अंदर भी क्या होता है, डिफरेंस होता है, अंतर होते हैं। जैसे भोजन की बात कर लें तो यानी कि हज़ारों प्रकार के फूड आइटम है हमारे पास, अलग-अलग प्रकार के भोजन हैं। ऐसे ही हम कपड़ों की बातें कर लो चाहें तो कपड़े भी अनेकों प्रकार के हैं। We see around us a chair, यानी कि हम क्या देखते हैं अपने चारों ओर, कुर्सी, ठीक है, bullock cart, a cycle, cooking tiles, book, clothes, toys, water, stone and many other objects, यानी कि इतनी सारी वस्तुएँ बता दी गई हैं, किताबें हैं, कपड़े हैं, अलग-अलग प्रकार के बर्तन हैं, घरों पर इस्तेमाल होते हैं, पत्थर हैं और बहुत प्रकार की वस्तुएं। All these object have different shape, colour and uses. तो इन सभी ऑब्जेक्ट के वस्तुओं के डिफरेंट शेप, अलग-अलग प्रकार का शेप है उनका, कलर रंग भी अलग-अलग हैं और यूजेज भी क्या है उनके सभी के अलग-अलग हैं। यानी कोई वस्तु है उसका आकार अलग है, वो एक दूसरे में रंग में भी डिफरेंस है, उनके अलग-अलग क्या हैं प्रयोग भी हैं।
Look around and identify object that are round in shape. Look around अपने चारों तरफ देखने पर आइडेंटिफाई कीजिए कि कौन से राउंड इन शेप है, यानी कि किस किस का आकार है वो गोल हैं। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर एक एग्जांपल दे देता हूँ आपको, जैसे एक बनाना हो गया, एक ऑरेंज हो गया, यानी कि केले और संतरे के अंदर कितना डिफरेंस होता है, यानी कि जो ऑरेंज है वो गोल शेप के अंदर है और जो बनाना है वो लॉन्ग है। Our list may include a rubber ball, a football and a glass marble. तो हमारी जो लिस्ट है उनके अंदर क्या आती हैं, बॉल हो गई रबर की, फुटबॉल वगैरह हो गई, ये तो क्या है, गोल हैं। If we include object that are nearly round, our list could also include object like apple, orange and an earthen pitcher, यानी कि जो घड़ा होता है वो। अगर मैं एक तो कह दूँ बिल्कुल गोल हूँ, बिल्कुल राउंड हूँ, तो उसमें रबर बॉल आएंगी, फुटबॉल वगैरह आएंगी, यानी कि जो क्रिकेट बॉल होती है वो बिल्कुल गोल होती है। और अगर मैं कह दूं कि नियरली राउंड, कि लगभग गोल हों, ठीक है ना, तो उसके अंदर हमारे पास क्या आ जाएंगी, जो सेब हैं, संतरे हैं और जो घड़ा है उनको भी इस्तेमाल, यानी कि उस ग्रुप में, उस कैटेगरी में हम उनको भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जब आपको राउंड शेप ऑब्जेक्ट पूछे तो इनके आप एग्जाम्पल दे सकते हो कि राउंड इन शेप होती हैं हमारी रबर बॉल, फुटबॉल और ग्लास। जब क्वेश्चंस आएंगे, ये काफ़ी इजी लेसन है ये, तब आपको ये चीज़ें आपके अगर याद रख रखी हैं तो बहुत बेनिफिट मिलेगा आपको। और लगभग गोल की बात करेंगे तो इन चीज़ों को लेंगे। Suppose we were looking for object that are eatable, यानी कि हम चीज़ों को ऑब्जेक्ट उनकी तरफ जाते हैं जो क्या हैं, ईटेबल, यानी कि खाने योग्य चीज़ों के नाम लिखने होंगे। तो खाने योग्य चीज़ों का आपको पता है कौन कौन सी चीज़ों को हम खा सकते हैं। We might include all the item that we are listed in table 1.1, 1.2 and 1.3 in chapter 1। We might also find that जन, यानी कि जो चैप्टर 1 हमने रीड किया था अच्छे से, तो चैप्टर 1 के अंदर हमारे को जैसे आपके जितने भी चीज़, जितने भी फूड आइटम वगैरह उनके बारे में बताया गया था, तो वो सभी क्या हैं, खाने योग्य चीज़ें हैं। और ये सभी को पता है कि जब आपको एक पल्सेस दिया जाए और एक आयरन दिया जाए, यानी कि लोहे को, मेटल को हम खा नहीं सकते, दालों को हम खा सकते हैं, तो आप आसानी से उनमें डिफरेंस क्रिएट कर सकते हो। We might also find that some of those round shape object we just listed out are also in this group, कि हम क्या कर सकते हैं, कुछ राउंड शेप जो ऑब्जेक्ट हैं उनको हम लिस्ट से बाहर कर सकते हैं। Let us say we wish to make a group of object that are made up of plastic यानी कि अगर हम, अगर अगर मेरे को लिस्ट बनानी हो, आपसे मैं पूछूँ कि भी बच्चों बताओ कि कौन कौन सी चीज़ें प्लास्टिक की बनी होती हैं, तो आप आसानी से बता सकते हो कि आपकी bucket, lunch box, toys, water containers, pipe and many other सब ऑब्जेक्ट। यानी कि प्लास्टिक की बाल्टी आती करती हैं आपके, जो टिफिन बॉक्स भी आजकल प्लास्टिक के बने होते हैं और पाइप भी आती हैं वो भी। May find a place in this group, तो उस ग्रुप के हम इन चीज़ों को रख सकते हैं। अब मैंने आपको तीन प्रकार की चीज़ें बता दी। जब आपसे मैं राउंड शेप एग्जांपल पूछूँ तो बता सकते हो आप आसानी से, ईटेबल ऑब्जेक्ट बता सकते हो और प्लास्टिक से बनी हुई चीज़ों का भी ग्रुप बता सकते हो। There are so many way to group object. In the above example we have grouped object on the basis of their shape और the material they are made from. यानी कि हम आसानी से ग्रुप बना सकते हैं किस बेस पे, शेप के आधार पे। मैं कह दूँ कौन सी चीज़ें राउंड है कौन सी नहीं है, तो आप ग्रुप बना सकते हो। और the material they are made up of, यानी कि कौन सी चीज़ों से वो बने हुए हैं। All object around us are made up of one or more material. All object, सभी जो ऑब्जेक्ट है अपनी तरफ, यानी कि वो एक या एक से ज़्यादा मटेरियल से बने हो सकते हैं। These material में भी glass, metal, plastic, wood, cotton, paper, mud और soil. Can you think of more example of material, यानी कि आप कुछ ऐसे मटेरियल सोच लो जिनके अंदर मेटल भी लगा हो, वुड भी लगा हो और आपका प्लास्टिक भी लगा हो। जैसे आप विंडो का एग्जांपल ले लो, विंडो के अंदर आपका आयरन भी इस्तेमाल हो सकता है, वुड भी हो सकता है और साथ में ग्लास भी लगा सकते हैं आप। तो ये आपके यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कई मटेरियल से बना हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि ओनली उसमें लकड़ी इस्तेमाल हो रखी हो, क्या पता साथ में किसी मेटल का भी इस्तेमाल किया गया हो। तो यहाँ तक आपको ये चैप्टर क्या कर लेना है, रीड कर लेना है। Thank you students.